नमस्कार साथियों, मैं हूँ आपका Manoj Aligadi और जैसा कि आपने देखा था कि इजराइल जाने वाले श्रमिकों के लिए बहुत जल्दी उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि भारत के श्रमिक इजराइल जाएंगे और अपने भविष्य को संवारेंगे, बनाएंगे। वो पूरे माजरे के लिए लोगों के जो भी श्रोता और दर्शक हैं, जो भी इजराइल जाने वाले लोग हैं, उनकी लगातार सवाल आ रहे हैं और उन सवालों को हम पूर्ण समाधान के लिए हम अलीगढ़ में आए हैं लेबर कमिश्नर श्री सिया राम जी के पास। सर, आपका मैं Manoj Aligadi स्वागत कर रहा हूं और उसके साथ में लगभग सत्तर लोगों के जो मेरे पास सवाल आए हैं उन लोगों के ओर से आपका स्वागत है सर कार्यक्रम।
धन्यवाद आपका। और जैसा कि पिछली बार भी आपको हमने बताया था कि प्रदेश सरकार द्वारा इजराइल में दस हज़ार निर्माण श्रमिकों को भेजने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें अलीगढ़ जनपद से भी दो सौ छप्पन लोगों ने सहमति दी थी, जिसमें एक सौ छप्पन का डाटा भी हम लोगों ने भेज दिया है पीबा को। इसके साथ साथ बहुत सारे लोगों के क्वेरियाँ भी आ रही हैं, बहुत सारे कन्फ्यूज़न भी है कि वहाँ युद्ध चल रहा है। ऐसा कुछ नहीं है, आपको भेजा जाएगा निर्माण कार्य के लिए और निर्माण स्थलों पे। ये वार जोन में बिल्कुल नहीं जाएंगे, ये स्पष्ट कर दे रहा हूँ। इनको निर्माण कार्यों के लिए भेजा जा रहा है।
सर, मैं आपको बता दूं कि जैसे ही हमने वीडियो डाला था सर, तो हमारे पास प्रदेश के कई ज़िलों से और अन्य प्रदेशों से भी सूचना लगातार आ रही हैं। हमारे साथ में रमेश यादव जी थे जिन्होंने अपने मन के सवाल पूछे, सुभाष चंद्र थे बस्ती से सर, राजस्थान से थे अरविंद, राजस्थान से थे अरविंद कुमार मऊ से थे सर, सुनील कुमार उन्नाव से, राजू विश्वकर्मा छतरपुर मध्य प्रदेश से, और एक मलेशिया से सज्जन थे जो भारतीय मूल के हैं नीलेश कुमार, जिनके भी अपने सवाल हैं, सोनू चौधरी सर देवरिया से, हरेंद्र यादव गुब राई से, और इसके अलावा सर लगातार सवालों के सिलसिले जारी हैं। मनोज कुमार गोंडा से, योगेश कुमार प्रजापति महाराजगंज से, दीपक कुमार कुशीनगर से, मोहम्मद सिराज गढ़ गजरौला से और सूर्यांश इक्कीस वर्ष गोरखपुर से। सर, इन बहुत से लोगों के सवाल हैं और मैं पहले सवाल के साथ आपसे जुड़ता हूं। सर, पहला जो रमेश यादव का सवाल है, उनका कहना यह था कि वहां जाने के लिए सर्विस चार्ज क्या है, क्या कोई सरकार को कोई उनको सर्विस चार्ज देना पड़ेगा? थोड़ा सा सर विस्तार से बताएं कि आखिर ये सर्विस चार्ज है क्या।
पहली बात तो स्पष्ट कर दो कि रजिस्ट्रेशन के लिए या उनका डाटा भेजने के लिए कोई सर्विस चार्ज नहीं है। अगर आपका सिलेक्शन, चूँकि इसमें अलीगंज लखनऊ आईटीआई में एक प्री डिपार्चर ट्रेनिंग और टेस्ट होगा, अगर आप उसमें पास हो गए तो आपको अपने स्वयं का पासपोर्ट बनवाना पड़ेगा, ठीक, और आने जाने का भी यह स्वयं को ही वहन करना पड़ेगा। इसके अलावा और कोई सर्विस चार्ज नहीं।
तो आने जाने का जो टिकट होगा सर, वो आप लोगों के माध्यम से जो भी संस्था भेज रही है सामूहिक रूप से भेजेगी या अपने अपने आप लोग जाते रहेंगे?
नहीं, इसमें पाँच पाँच सौ लोगों को भेजा जाएगा और टेस्ट भी पाँच पाँच सौ लोगों का ही होगा। इसमें अभी ये तेईस से तीस जनवरी के बीच अलीगंज लखनऊ में इसकी प्री डिपार्चर टेस्ट की टाइम शेड्यूल निश्चित किया गया है।
सर, एक सज्जन का सवाल था जिनका कहना है कि उनको एक लाख सैंतीस हजार दो सौ साठ रुपये इंडियन करेंसी के हिसाब से मिलेंगे और वहाँ के इजराइल के अगर बात कहें तो छः हज़ार नवासी रुपये अस्सी पैसे मिलेंगे। तो ये सर जो पेमेंट होगा वो प्रति माह मिलेगा या वर्ष के हिसाब से मिलेगा, वो क्या सिस्टम रहेगा और देने वाली संस्था कौन होगी सर?
ये देने वाली संस्था तो निर्माण स्थल जहाँ पे काम कर रहा है वर्कर वही देगी और ये प्रतिमाह जो श्रमिक का होता है उसका वेतन हमेशा प्रतिमाह ही दिया जाता है।
उसमें सर एक सवाल और जुड़ रहा है, वहाँ एकोमोडेशन, खाना और स्वास्थ्य सेवाओं को लेके क्या प्रोसीजर रहेगा? क्या जो संस्था ले जा रही है हमें उनकी जिम्मेदारी होगी रुकने, खाने, पहनने और स्वास्थ्य सेवाओं की, या जो भी एप्लीकेंट है जो जा रहा है वहाँ उसको स्वयं वहन करना पड़ेगा खर्चा?
ये खर्चा उसको श्रमिक को स्वयं वहन करना पड़ेगा, ठीक। लेकिन रहने खाने की व्यवस्था संबंधित निर्माण एजेंसी द्वारा की जाएगी, लेकिन श्रमिक के जितना भी उसके व्यय आएगा उसके वेतन से कटौती की जाएगी।
सर, एक थोड़ा सा अटपटा सा सवाल है, आप तो सरकारी संस्था है और सबके कल्याण, सबके साथ, सबके विश्वास के स्लोगन को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। सर, एक मेरे पास जानकारी आई थी या मोहम्मद सिराज गढ़ गजरौला का सवाल था कि वो व्यक्ति रोजाना श्रम विभाग के ऑफिस जा रहा था और उसके डॉक्यूमेंट्स को महज मुस्लिम देखकर उसको भगा दिया जा रहा था कि तू मुस्लिम है, तू मुस्लिम नहीं जाएगा। तो क्या इसमें कोई धर्म, जाति भी या किसी विशेष धर्म को स्पेशल सुविधाएं दी जा रही हैं?
बिल्कुल नहीं, इसमें धर्म, जात, विशेष संप्रदाय को कोई वरीयता नहीं है। सभी जा सकते हैं जिनकी आयु 21 से 45 वर्ष के बीच हो और जो टाइल्स लगाना जानते हों और जिनको बेसिक अंग्रेजी ज्ञान हो, राजमिस्त्री हो और कोई मतलब जाति धर्म विभेद कोई विभेद नहीं है, कोई भी व्यक्ति जा सकता है।
भारत देश अलग अलग संस्कृति और परंपराओं का देश है। जो भी व्यक्ति इस कृत्य को कर रहा है वो समझ ले कि ये बात आपकी ऊपर आला अफसरों तक जाएगी। कोई भी ऐसी निंदनीय हरकत ना करें जिससे विभाग की बदनामी हो और समाज में गलत संदेश जाए। खैर सर, एक हम नए सवाल के साथ आपसे जुड़ते हैं।
जो एक क्वेश्चन आया था सर मेरे पास, व्यक्ति की उम्र लगभग चवालीस वर्ष है और वो बड़ा ही आतुर है, एक्सपर्ट है अपने काम को करने में और लगातार गल्फ कंट्री में वो एक दशक से लगातार काम करते चले आ रहे हैं। तो ऐसे लोगों के लिए क्या चांसेस हैं, क्या उनका एग्रीमेंट अगले पाँच साल के लिए होगा? होगा तो कितने वक्त के लिए होगा, नहीं होगा तो आखिर क्यों नहीं होगा? थोड़ा सा सर जवाब दें इसका।
बिल्कुल जा सकते हैं। जैसा हमने कहा कि इक्कीस से पैंतालीस वर्ष के, अभी तो उनकी उम्र चौवालीस साल है, वो बिल्कुल जा सकते हैं और उनके कार्य के आधार पे उनका एग्रीमेंट बढ़ाया भी जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं।
वो 45 साल वाली जो सीमा थी, मतलब उससे बॉर्डर लाइन है, अगर 45 साल के पास है तो व्यक्ति जा सकते हैं।
बिल्कुल जा सकते
ऐसा तो नहीं है कि वहाँ जाके भाई आपके तीन महीने शेष रह गए हैं, वापस कर दें।
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल जा सकते हैं वो।
जो भी हमारे नाजरीन और हाजरीन या जो भी श्रोता और दर्शक हमको देख रहे हैं, एक सज्जन का सवाल था कि मेरी उम्र लगभग 45 वर्ष से ऊपर हो चुकी है और आखिरी सीमा 45 वर्ष है, तो वो भी लोग जा सकते जा सकते हैं। मैं इसीलिए अलीगढ़ के उप श्रम आयुक्त श्री सियाराम जी के पास आया हूं आपके बहुत सारे सवालों के साथ। मैं एक बार और दोहरा दूं, जिनकी उम्र 45 वर्ष है वो भी लोग जा सकते हैं और वहां पर एग्रीमेंट आगे बढ़ सकता है। तो सर आप इजाजत देते हैं अगले सवाल की ओर बढ़ने के लिए?
बिल्कुल।
आपको श्रोता और दर्शक सुन रहे हैं सर, बड़ी तेजी से वीडियो वायरल हो रहा है, क्या कहना चाहते हैं सर आप?
देखिए, एक सुनहरा अवसर मिला है श्रमिकों के लिए कि वो जाएं विदेश में काम करें, अच्छा वेतन मिल रहा है, अच्छी सुविधाएं मिल रहा है और उसके बाद चूँकि दूसरे देश में जाके कार्य करना भी अपने आप में एक बहुत बड़ा अवसर होता है और इस अवसर को मैं तो सभी से अपील करूंगा, जो भी इच्छुक हों और जो पात्रता की शर्तें पूरी कर रहे हैं, बिल्कुल जाना चाहिए।
चलिए, सर ने बिल्कुल इनवाइट कर दिया है कि जो भी श्रोता और दर्शक और जो भी प्रबल इच्छाधारी हैं, जिनके मन में शक्ति है कि मुझे परिवार का कल्याण करना है, वो भी मजदूर परिवार, उसकी बेटी की शादी, बच्चों की शिक्षा, वृद्ध माता का इलाज या एक सपनों का महल, पत्नी ने जीवन भर संघर्ष किया और अब एक ही रास्ता यह है कि अपने परिवार को बेहतर सुख सुविधाएं देने के लिए एक लाख सैंतीस हजार दो सौ छब्बीस रुपये कमाने का इजराइल जाकर बहुत सुनहरा और अच्छा मौका मिल रहा है। यकीन नहीं होता मुझे कि आमतौर पर श्रमिक हिम्मत हार जाते हैं कि भाई हमारे पास ट्रेन के पैसे नहीं है, हम विदेश कैसे जाएंगे। सर एक नए सवाल के साथ जुड़ता हूं। मेरे पास अलग अलग प्रदेशों से और अन्य कंट्रीज से फोन आ रहे हैं, जो भारतीय लोग हैं हमारे, वो लोग कह रहे हैं क्या डिस्ट्रिक्ट मुख्यालय पर या जिला कार्यालय पर ही जाकर रजिस्ट्रेशन हो सकता है, या कोई गुजरात में बैठा है, कोई बिहार में बैठा है, कोई गुड़गांव में बैठा है, कोई दिल्ली में बैठा है, कोई राजस्थान में है, क्या ऐसे लोगों के लिए सर किस तरीके से हम लोग एप्लीकेंट बन सकते हैं जिससे इजराइल जाने का सीधा लाभ मिल सके?
नहीं, इसके लिए एक वेबसाइट भी लॉन्च कर दी गई है। मैं अभी आपको बता दूंगा, N S D C job X dot com.
आप इस पर online apply N S D C job X dot com N S D C job.
N तो थोड़ा सा सर बताएँ, मेरे पास लोगों के फ़ोन आ रहे हैं, क्या जिला मुख्यालय पर ही जाकर रजिस्ट्रेशन होगा या कोई और भी तरीका है?
नहीं, जिला मुख्यालय पे भी हो सकता है, आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, किसी भी मंडलीय कार्यालय में भी जाकर
नहीं, सपोज़ that जैसे सर मैं मैं सर मैं कार मैं अलीगढ़ का मूल निवासी हूँ और सपोज़ that मैं गुड़गांव में रह रहा हूँ, राजस्थान में या बिहार में रह रहा हूँ और मैं अभी इतनी जल्दी नहीं आ सकता, दो दिन का समय है सर, तो मुझे उस समय क्या करना चाहिए?
उसे ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए, आपका डेटाबेस चला जाएगा।
इनके लिए किन किन दस्तावेजों की आवश्यकता होगी सर?
दस्तावेज एक तो विदेश जाने के लिए आपको पासपोर्ट होना मस्ट है, ठीक। आपके पास एक आईडी प्रूफ होना चाहिए, वो आधार कार्ड भी हो सकता है, मतदाता पहचान पत्र भी हो सकता है, और ऐसा कुछ नहीं है। और तीन वर्ष का एक अनुभव प्रमाण पत्र कि आपने इस टाइल्स लगाने का काम किया है, वो किसी भी कॉन्ट्रैक्टर से, किसी भी निर्माणकर्ता एजेंसी से आप ले सकते हैं।
तो सर ने बताया कि पासपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है और जिन युवाओं के पास पासपोर्ट है वो, जैसा कि हमें जानकारी थी कि डिस्ट्रिक्ट कार्यालय पर ही जाकर काम होगा, ऑनलाइन जो नीचे आप देख सकते हैं, ये जो वेबसाइट का नाम है, ज़रा गौर से देख लें और इस पर अपने प्रदेश और अपने ज़िले को ढूंढते हुए यहाँ पर एप्लीकेशन या अपना आवेदन कर सकते हैं। सर एक और क्वेश्चन है सर, मेरे पास हरियाणा और गुजरात, बिहार, उत्तर प्रदेश के बहुत से ज़िलों से फ़ोन आ रहा है, क्या ये स्कीम अन्य प्रदेशों में भी जारी है या सिर्फ उत्तर प्रदेश के लिए है सर?
ये पूरे देश के लिए है और इसमें हरियाणा सरकार द्वारा निर्माण श्रमिकों को भेजा भी जा चुका है। उत्तर प्रदेश सरकार भी अपने पूरे प्रयास कर रही है कि हम लोग भी अपने निर्माण श्रमिकों को एक जो अवसर मिला है उसका लाभ उठाने के लिए भेजें।
भेज सकते हैं
जी,
सर। जो लोग विदेशों में इस समय कार्यरत हैं, लगातार गल्फ कंट्री में बहुत से अलीगढ़ के युवा, प्रदेश के युवा कार्य कर रहे हैं, उन लोगों को कार्य इसका लाभ लेने के लिए, इजराइल जाने के लिए लाभ लेने के लिए क्या वहाँ से इंडिया आकर ही एप्लीकेशन देनी पड़ेगी या वहाँ से भी काम चल सकता है
सीधे वहीं से भी जा सकते हैं भाई, अगर उनकी ज़रूरत है तो वो वहाँ से भी जा सकते हैं,
सर? चयन अगर हो जाएगा तो वहाँ से टिकट ले सकते हैं, इंडिया आने की वापसी की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा सर जोर से बोले, श्रोता और दर्शक आपको सुन रहे हैं।
बिल्कुल जा सकते हैं। इसमें कोई ऐसा प्रतिबंध नहीं है कि आप यहाँ आएँ फिर वहाँ जाएँ, आप वहीं संपर्क कर सकते हैं। पीवा उनकी वेबसाइट है इजराइल सरकार की, आप उनसे वहाँ से संपर्क कर लीजिए। अगर आपकी आवश्यकता होगी तो पीवा सरकार आपको इनविटेशन देगी।
जो भी हमारे मजदूर साथी विदेशों में सेवाएँ दे रहे हैं, जैसा कि गल्फ कंट्री में बहुत से बात हुई थी मेरी युवाओं से, वो कह रहे हैं कि हम लोग विदेशों में सेवाएँ दे रहे हैं और इजराइल जाने के लिए कौन सा शॉर्टकट है, तो उनके लिए जैसा कि सर ने बताया कि पीवा जो भी कार्यकारी संस्था है वहाँ की, उसकी वेबसाइट पर जाकर आप अपने सवालों को, अपनी जिज्ञासा को वहाँ पर शांत कर सकते हैं और सीधे एप्लीकेशन भी दे सकते हैं, जिससे अली उत्तर प्रदेश आना या विदेशों से इंडिया आना का समय भी बचेगा और आपकी बात भी फुलफिल हो जाएगी और आप सीधा लाभ ले सकते हैं। सर, एक सवाल और सर जुड़ रहा है सर आपसे। आपने बताया था कि ये एप्लीकेशन देने वाले जो भी एप्लीकेंट हैं उनका आखिरी डेट 10 जनवरी है, लेकिन सर आज 8 जनवरी हो चुकी है, क्या उन लोगों के लिए समय सीमा को बढ़ाने की कोई बात चल रही है सर?
जी, उनको पंद्रह जनवरी तक वो अपना डेटाबेस दे सकते हैं। हम लोग पंद्रह जनवरी तक भेज देंगे और इसमें जो अलीगंज में टेस्ट होगा, प्री डिपार्चर टेस्ट, वो तेईस से तीस जनवरी के बीच होगा। पहले यह था कि पंद्रह जनवरी को होगा, लेकिन अब वो तेईस से तीस के बीच होगा।
तो जो भी मजदूर साथी विदेश जाने की प्लानिंग में है वो उनके लिए खुशी का मौका है कि ये जो एप्लीकेशन देनी थी देनी थी जो पोर्टल था, जो भी वेबसाइट है, वो 10 जनवरी की जगह 15 जनवरी तक उनकी एप्लीकेशनों को ले रहा है और वो आगे बढ़ा रहा है। सर, ये तो लगभग हमारे सवाल बहुत सारे हो चुके हैं और जो भी जिन भी युवाओं के सवाल थे उनका मैं नाम अगर भूल गया हूँ तो मैं क्षमा चाहता हूँ। एक सर सज्जन लगातार मुझे मुलाकात हो रही है, श्रम विभाग के ऑफिस पे मैं आता हूँ, वो अपनी पत्नी, बच्चे और बेटी को लेकर साथ आ रहे हैं और उनकी इच्छा है कि मैं अपने बच्चों के साथ में जाना चाह रहा हूँ। तो सर ऐसे लोगों के लिए आप सर क्या मैसेज देना चाहते
नहीं, अभी तो केवल निर्माण श्रमिकों की भेजने का लक्ष्य है, अभी पत्नी परिवार ले जाने का कोई नहीं है। हो सकता है भविष्य में अगर अच्छा कार्य आपने किया तो आप पत्नी को भी ले जा सकते हैं, अगर आप, वो तो आपके ऊपर है।
हैं? सर आपको सैकड़ों श्रोता देख रहे हैं और बड़ी तल्लीनता से और मतलब देखिए कुछ लोगों के हाथ में भोजन भी लग रहा है सर, निवाला हाथ में लगा हुआ है, उनको और बता दीजिए कैसे अपने परिवार को भरण पोषण के लिए मजबूत करने के लिए और बेहतर अवसर है और क्या संदेश दे सकते हैं सर आप?
मैं यही संदेश दूंगा कि देखिए, आपदा में अवसर है। हमास हमले के बाद इजराइल में निर्माण श्रमिकों की मांग बढ़ गई है, तो इसका उत्तर प्रदेश नहीं पूरे देश के श्रमिकों को इसका लाभ उठाना चाहिए और वहाँ जाके काम करें, अच्छा काम करें।
सर एक और क्वेश्चन है सर, जो टिकट होगी सर श्रमिक की, जो भी विदेश जाने का जो भी चार्ज होगा, क्या उसको सरकार वहन करेगी या एप्लीकेंट को स्वयं देखना है?
ये अप्लीकेंट को स्वयं वहन करना पड़ेगा।
और इसे एप्लीकेंट को स्वयं ही देना होगा। और जैसे ही यहाँ से फ्लाइट चली जाती है और इजराइल में लोग उतर जाते हैं, उसके बाद पेमेंट का जो सिस्टम है उसके बारे में कुछ नॉलेज है सर?
अरे भारतीय दूतावास है, अगर कहीं कोई दिक्कत आएगी तो वो सारी चीज़ें वो मैनेज करेंगे, वेतन संबंधी कोई दिक्कत नहीं आएगी। इजराइल विकसित कंट्री है और वहाँ इस प्रकार की कोई नहीं होती कि किसी श्रमिक की मजदूरी मार दिया जाए या नहीं, बिल्कुल नहीं। और अगर इस प्रकार की कोई शिकायत आएगी तो भारतीय दूतावास में है बाकायदा, वहाँ कंट्रोल रूम है, सारी चीज़ें हैं, कहीं भी शिकायत कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं।
जो भी मेरे श्रोता और दर्शक देख रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय जो करार होता है उसके लिए पूरे जिम्मेदारी दूतावास की होती है। कोई भी भारतीय ऑफिसर हो और या बिजनेसमैन हो या हो श्रमिक, जब भी वो विदेश जाएंगे तो उनके लिए बराबर कोई समस्या होती है तो उसके लिए दूतावास उनको रियायत देते हैं, राहत देते हैं और पूरा ख्याल रखते हैं। आ, मुझे यकीन है साथियों के ये जो भी श्रोताओं के सवाल थे उनके लगभग सभी सवालों के मैं जवाब सर से ले चुका हूँ और आप लोगों ने बड़ी तल्लीनता से सुना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जो भी लोग इजराइल जाने के इच्छुक हैं, अब वो 10 जनवरी नहीं बल्कि 15 जनवरी तक अपनी एप्लीकेशन दे के कार्यालय पर जाकर या ऑनलाइन अपना डेटा भेजकर उसका लाभ ले सकते हैं। मैं हूं आपका Manoj Aligadi और मेरे साथ थे सिया राम, जय जय राम। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद। साथ में एक सज्जन है और आइए इनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
मोहम्मद सिराज।
सर आज कहाँ से आए हो तुम?
हम जिला अमरोहा गढ़ गजरौला के पास।
तो कहाँ पर बैठे हो आप, क्यों आए हो यहाँ पर?
सर इजराइल जाने के लिए वीडियो देखी थी। उनका चैनल है मनोज अलीगढ़।
अलीगढ़ी। तो कैसे देखी, क्या कर रहे थे जो आपने वीडियो आपकी नज़र में आ गई अब, और इजराइल जाने का विचार कैसे मन में बना?
अलीगढ़ी हाँ। मन में ऐसा बना के मजदूर आदमी है तो इसमें चैनल में दिखाया गया कि वहाँ जाओगे।
एक बड़े साहब आपको बता रहे थे कि जाने के लिए तरीका है ना, तो क्या कर रहे थे जब आपने वीडियो देखा?
अच्छा। हाँ हाँ। सर इंटरव्यू देखा था उनका तो वो बोल रहे थे कि जिसे जिसे जाना है तो वो आ सकते हैं हमारे पास तो उनके जो भी जाने का विचार है तो हम उन्हें भिजवा सकते हैं।
तो कितने दिन पहले आपने ये इंटरव्यू देखा?
इंटरव्यू देखे हुए हो गए शायद आठ एक दिन हो गए दिखे हैं शायद।
और जब इंटरव्यू देखा उसके बाद क्या करा आपने?
इंटरव्यू देखा दो चार दिनों से और राय मशवरा लिया पूछा कि हाँ भी ऐसे ऐसे है तो बोले कि हाँ आप जाके देखो पहले एक बार। जाना चाहिए कि पूरा एड्रेस है इसमें वीडियो में। सर सर का इंटरव्यू है गई उनका। तो इसलिए मैंने अमरोहा से ट्रेन पकड़ी कल।
नहीं कल नहीं, फिर आप अमरोहा ऑफिस क्यों नहीं गए, यहाँ क्यों आए, अलीगढ़ क्यों आए?
अमरोहा ऑफिस अम मजदूर तो आदमी कहीं भी चला जाएगा, उसे तो रोटी चाहिए क्या नाम है, कमाने के लिए ज़रिया चाहिए बस, इसलिए कहीं भी चला जाएगा।
तो कौन कौन है आपके परिवार?
मेरे पापा हैं, मेरा भाई है, मेरी दीदी हैं, मैं हूँ, मेरी मम्मी नहीं है।
तो इजराइल जाकर ऐसा क्या करोगे जो अलीगढ़ यहाँ पर काम नहीं हो सकता उत्तर प्रदेश में, जो इजराइल जाकर ही करोगे?
सर यहाँ भी हो रहा है मतलब यहाँ कर, करते हैं मतलब खर्चा हो जाता है, वहाँ जाके यह है, बाहर जाके थोड़ा पैसा जुड़ जाएगा तो काम में आ जाएगा।
और ज़्यादा भी पैसे मिलेंगे, एक लाख सैंतीस हज़ार रुपये मिलेंगे।
हाँ ज़्यादा भी पैसे मिलेंगे और जुड़ भी जाएँगे। यहाँ तो जो कमते हैं वो खर्चा हो जाते हैं।
और नहीं, पैसे जोड़, पैसे जोड़कर क्या सपना है? उधर देखिए, देखो साहब देख रहे हैं आपको। आ, पैसे जोड़कर क्या करोगे, सपना क्या है आपका?
सपना यह है हमारे पापा ने बड़ी मुश्किलों में पाला है, विकलांग थे तो थोड़ा वो भी बुढ़ापे में थोड़ा हमारे भी ये यही फ़र्ज़ है कि वो भी सही रहे में मरने से पहले पहले हम भी उनके लिए कुछ करके जाएँ यही सपना है।
और बहन की शादी हो गई?
बहन की शादी तो हो गई, अभी हमारी नहीं हुई, मेरी नहीं हुई, मेरे पापा की, मेरे भाई की नहीं हुई।
तो घर की जिम्मेदारियां हैं इसलिए पूरा ख्याल रखो।
हाँ।
तो फिर अलीगढ़ कैसे आए आप?
अलीगढ़ अमरोहा से ट्रेन पकड़ी।
कब?
कल
हम्म।
सात तारीख में।
हम्म।
और सात तारीख में ट्रेन पकड़ी पैसेंजर, और रात को आ गया मैं दस बजे अलीगढ़ स्टेशन पे। फिर पूरी रात वहीं रहा स्टेशन पे।
हम्म।
फिर मैंने फिर पूछते पूछते यहाँ आ गया, क्या नाम है,
तो इस जगह का आपको एड्रेस कैसे मिला कि यहाँ पे आना है?
एड्रेस। एड्रेस वीडियो में बता रहे थे आप, एड्रेस और बोर्ड पे, बोर्ड बोर्ड का एड्रेस आपने दिखाया था, बाहर बोर्ड जो लग रहा गली में, तो उसके ज़रिए से पूछते पूछते आ गया।
तो साहब से मुलाकात हो गई?
जी हो गई।
क्या कह रहे हैं साहब का व्यवहार कैसा लगा आपको?
साहब का व्यवहार सही लगा।
क्या कहा उन्होंने?
बोल रहे हैं कि भिजवा देंगे।
चलिए ठीक है। तो ये थे हमारे साथ मोहम्मद सिराज, है ना, और बड़ी दूर से यात्रा करके आए हैं। दूर जो भी श्रोता और दर्शक इजराइल के लिए जाने की तैयारी में, वो सिराज जैसे हौसलों को कायम करें और आगे बढ़ते रहें। हमारी आपके साथ शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। और जो भी श्रोता और दर्शक इस वीडियो को देख रहे हैं, कृपया लाइक करें और फॉलो जरूर करते हैं और अपना सपोर्ट और प्रेम देते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
मेरा नाम राजकुमार है। सर हम गुस्किन रहते हैं। इस पर अक्सर जो आते हैं सर हम यहाँ का श्रम कार्ड बना हुआ है हमारा।
ठीक है,
हाँ। हाँ सर जो है वो राजा की बात कर रहा हूँ।
इजराइल। तो आपके मन में कैसे विचार आया कि मुझे इजराइल जाना चाहिए और क्यों जाना चाहिए?
मैं सर यहाँ वहाँ पर वेतन ज़्यादा मिल रहा है इस हिसाब में जाना चाहता हूँ।
कितने रुपए मिल रहे हैं वहाँ पर?
वहाँ पर एक लाख सैंतीस हज़ार रुपया उसके हिसाब से जाना चाहता हूँ। हाँ ये सोच रहे थे हम मैं क्या विद फैमिली सहित चले जाएँ वहाँ पर काम करें अपना।
और फैमिली में कौन कौन लोग हैं आपके?
हम फैमिली में तो हम दो बेटे हैं और मैं हमारे घर की है।
तो क्या वो भी मजदूरी करती हैं या खाली घर पे ही हाउस वाइफ के तौर पे ले जाना चाह रहे थे साथ?
नहीं नहीं सर वो भी अपने साथ में मतलब खाना पीना जैसे और अपना
अब वो आपका ख्याल रखेंगे और आप पैसे कमाओगे, ये प्लानिंग थी आप।
हाँ। हाँ।
तो क्या कह दिया यहाँ के अफसरों ने? सुना है आप अक्सर अपनी पत्नी बच्चों को लेके आए थे कि हम सब लोग जाएंगे,
हैं?
अपने बच्चों को लाए थे एक दिन,
नहीं नहीं हाँ एक बोतल आया था सर मैं।
तो किसको इंटरव्यू हुआ था आपका ले जाने के लिए?
हाँ मैं मना कर दी सर।
क्या कह दी थी?
नहीं अकेले जाओगे।
नहीं, क्यों बच्चों को क्यों लाए थे आप?
बच्चों को?
पत्नी बच्चों को यहाँ पे जो लाए थे क्यों लाए थे?
नहीं नहीं बच्चे नहीं आए थे। मैंने बच्चों से पूछा था घर पर ही मैं तो यहीं से सर से बात करके गया था बोले कि अकेले तुम ही जाओगे। पत्नी बोली मैंने कि पत्नी से कहा था मैंने कि वो एक ही जने की जाने की जा रहे हैं और मैंने कि मैं चला जाऊँ। बोले पत्नी कह रही हमारी कि ठीक है तुम अकेले जा रहे हो तुम अकेले चले जाओ। मैं भी साथ चलती तो सही है।
आपका पासपोर्ट बना हुआ है?
नहीं सर अब बनवाना पड़ेगा। नौ में पढ़ाई छोड़ दी है मैंने।
आपको मालूम है वहाँ जाने का खर्चा कितना होगा?
सर वहाँ का अभी नहीं पता। पैसों का सर ऐसा है मकान भी हमारा वो वैसा हो रहा है और अच्छे से अच्छे अपने पैसे कमाएँगे तो अपना बच्चों को भी पढ़ाएँगे कुछ अपना बिजनेस भी खोलेंगे। हाँ सर वो मकान है उसकी भी अपना अच्छा करेंगे। हाँ सर संकट में वो समय काटा है तो उसे अच्छा करना चाहते हैं। पिताजी के लिए? पिताजी के लिए ये सपना देख रहे हैं कि वहाँ से पैसे कमाएँगे तो सब हमारा सब परिवार अच्छा अच्छे तरह से रहेंगे। वहाँ से पैसे जैसे आठ दस महीने काम करके आ जाएँगे तो लौट करके।